नमस्कार निशामदुलिका.com में आपका स्वागत है आज हम विप क्रीम बनाएंगे विप क्रीम को केक पर, कप केक पर, पेस्ट्री पर लगाये जाता है इसे पुडिंग और स्मूधी में भी डाल करके खाये जाता है विप क्रीम को अलग-अलग रंगों और अलग-अलग फ्लेवर में बना सकते हैं हम सबसे पहले वनीला फ्लेवर की विप क्रीम बनाएंगे तो देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए हमने 250 ml फुल फैट क्रीम लिए है, हैबी क्रीम लिए है और ये बनीला एसेंस और ये पाउडर सुगर तो विप क्रीम बनाने के लिए हमें इसे फैटना होगा तो एक प्याले में हमने वर्फ के क्यूप्स डाल लिये हैं और एक प्याला हमने इसके उपर रख लिया है और ये क्रीम हम उपर वाले प्याले में डाल लेंगे सबसे पहले हम कम स्पीड पर चलाएंगे और इसके बाद धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे इसमें हम जस्त तीन चार ड्रॉप्स पनीला एसेंस की डाल देंगे और दो टेबल स्पून पाउडर सुगर डाल देंगे यह विप क्रीम हमारी तयार हो गई है इसको हम बहुत जादे भी नहीं फैटेंगे क्योंकि जब बटर निकलाता है तो विप क्रीम अच्छी नहीं बनती अब हम इसे प्याले में निकाल करके रख लेंगे केक को डेकोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं यह हमारी बनीला फ्लेवर वाली वाइट विप क्रीम तयार है अगर हमें फ्रूट फ्लेवर में विप क्रीम बनानी है तो हम मैंगू फ्लेवर में विप क्रीम बना सकते हैं इस्ट्रोवेरी फ्लेवर में बना सकते हैं पाइनेपल फ्लेवर में बना सकते हैं तो अभी हम mango flavor में विप cream बना ले रहे हैं तो देखते हैं mango flavor की विप cream बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए ये हमने 250 ml heavy cream ले लिए है और आधा cup mango का pulp ले लिया है powder chini और orange color ले लिया है तो विप cream बनाने के लिए ये प्याला ले लेंगे नीचे बर cream को प्याले में डाल देंगे और ये pulp भी डाल देंगे और अब हम इसे विप करेंगे पहले speed कम रखेंगे और बाद में हम थीरे-दीरे speed बढ़ाएंगे थोड़ा सा कलर थोड़ा डार्क दिखें इसके लिए हम इसमें एक पिंच कलर डालेंगे पहले से में प्याली में थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूं लिक्वीट कलर है तो डायरेक्ट ड्रॉप्स इसमें डाल सकते हैं अब मैं इसे मिला दूँ विप करेंगे दो टेबल स्पून पावडर चीनी डाल देंगे चीनी को थोड़ा सा अपने फ्लेवर के इसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं यह मैंगो फ्लेवर वाली विप क्रीम बन करके तयार हो गई है एक बार हमें क्रीम को विप करने में आठ से बारा मिनिट तक का टाइम लग जाता है और यह जरूर धियान रखना है कि हम इसको ओवर विप ना कर दें वहना मक्षर निकलने लगेगा तो विप क्रीम अच्छ चौको फ्लेवर वाली विप क्रीम बनाएंगे चौको फ्लेवर की क्रीम बनाने के लिए हमने 250 ml हैबी क्रीम लिया है 2 टेबल स्पून कोको पाउडर लिया है 2 टेबल स्पून चीनी पाउडर लिया है तो बनाना शुरू करते हैं चौको फ्लेवर विप क्रीम क्रीम को प्य कोकॉआ पाउडर ढाल देंगे और चीनी पाउडर भी ढाल देंगे और विट करते एक क्रीम क्रीम को गिरा कर देखें और वो एकदम से ना गिरे तो हमारी क्रीम तयार हो गई है यह हमारी चौको फ्लेवर वाली क्रीम तयार है हमने ये तीन कलर में तीन फ्लेवर में विप क्रीम बना करके तयार की है और विप क्रीम बनाना बहुत आसान है बस इतना सा धियान रख लें जब आप क्रीम को विप कर रहे हों तो क्रीम ओवर विप ना होने पाए अगर क्रीम ओवर विप हो जाएगी तो उसका मख़न निकल 끼ाोआई गए और प्रिम अच्छी नहीं वनेगे यह घ्रिसक को आप टाइट कंटेनर में भार करके प्रिके में रख़ ले और जब भी क्रीम यूज और honor । कर लें अगर कभी आपको ऐसा लगे कि क्रीम लूज हो रही है पतली हो रही है तब आप उसे फिर से वीप कर लें आप वीप क्रीम बनाएए और अपने अनफ़ निशामदलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर